वेलकम है गाइस आपका एक और वीडियो में। जैसे कि आप सब देख सकते हो कि मैं यहाँ पर वापस पहुँच चुका हूँ यूके में। और यहाँ का वेदर आपको मैं पहले दिखा देता हूँ क्लाउड्स वगैरह आप देखो। तो यहाँ पर तो मौसम ऐसे ही रहता है। सुबह से बारिश हो रही थी, अभी थोड़ी देर पहले रुकी है। कल मौसम, कल भी सारा दिन बारिश का था तो मौसम यहाँ पर ऐसे ही चलता है, अब ठंड भी ज़्यादा बढ़ रही है। पर इतनी नहीं है, अभी 10-12 डिग्री टेम्परेचर है, मैंने जस्ट हुडी पहनी हुई है। और ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होगी क्योंकि मैंने आपको इसमें बताना है, क्योंकि आप सभी पूछते हो इमिग्रेशन में वहाँ पर जो इंटरव्यू होती है, कौन से क्वेश्चन पूछेंगे। जो London Airport पे स्टूडेंट आते हैं, बर्मिंघम हो, जो बेलफास्ट जितने भी एयरपोर्ट हैं यहाँ के, यूके बॉर्डर जिन्हें हम कहते हैं, वो क्रॉस करते हैं हम। तो कौन से क्वेश्चन पूछते हैं, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं मुझे। तो मैं सेकंड टाइम ट्रैवल किया गाइज़ मैंने तो मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी। तो इस बार में मैं बताऊँगा आपको कि कौन से क्वेश्चन पूछते हैं, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। और सेकंड टाइम इन्होंने मुझे कौन से क्वेश्चन पूछे। आप स्टूडेंट हो, चाहे मैं पुराना स्टूडेंट हूँ, क्वेश्चन सभी के सेम होते हैं इनके। तो वीडियो बहुत ही स्पेशल होगी और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगी, आप इन्हें इस वीडियो को आगे भी शेयर करना। मैंने जैसे घर से पहले मैं दिल्ली एयरपोर्ट तक आया, वहाँ पर मैं दिल्ली में अपने रिश्तेदारों के पास भी रुका एक दिन। तो गाइज़ मैं वहाँ से ज़्यादा शूट नहीं कर पाया क्योंकि ना मेरा मूड थोड़ा सा डाउन था। मैं बिल्कुल आपने पहला मेरा व्लॉग देख ही चुके हो, मैंने जैसे यहाँ से अपने घर तक का ट्रैवल किया है। जो London Airport से हम दिल्ली का मैंने ब्लॉग बनाया था, वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव था, जो मैंने आपको बताया कि कोरोना टेस्ट होता है वहाँ पर। तो वो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। और जो मैं उधर से इधर ट्रैवल किया तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था कि आपको क्या दिखाता कि नॉर्मली है। जो अब इमिग्रेशन का यहाँ पर हुआ है तो वो मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले मैंने एक छोटी सी बात शेयर करनी है, एक आप Locator form का पूछते हो। तो गाइज़ Locator form जितने भी स्टूडेंट देखो, वहाँ से इधर आ रहे हैं। इवन कि कोई भी आ रहा है ना, स्टूडेंट नहीं, जो वर्क परमिट पे भी आ रहे हैं और जो टूरिस्ट भी आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट ने ही Locator form भरना है। कोई भी आ रहा है ना यूके में, कोई भी, किसी भी कंट्री से, स्पेशली इंडियंस को तो मैं बताना ही है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, कहीं से भी आप आ रहे हो तो आपने Locator form फिल करना है। तो अगर आप वो फिल नहीं करते हो तो गाइज़ आपको हंड्रेड पाउंड यहाँ पर फाइन लग सकता है। तो वो कब फिल करना है, मैंने एक पहले आपको बोला था अड़तालीस घंटे के पहले करना है, वो अड़तालीस घंटे forty eight hours, within forty eight hours. जैसे आपकी सपोज करो फ्लाइट आपकी परसों की है, तो जब दो दिन रह जाते हैं ना, twenty four hours, forty eight hours, forty eight hours के विद इन आपने फॉर्म भरना है। बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी है, कोई डिफिकल्ट नहीं है। मैंने भी फिल किया था, तो आप भर सकते हो। अगर आप बोलोगे तो गाइज मैं होप करूंगा कि एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा, अगर आप बोलोगे तो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आप स्टूडेंट हो, इतना काम तो आप कर लोगे, बिल्कुल ईजी है। गवर्नमेंट डॉट यू के की वेबसाइट पे जाना है, कुछ नहीं करना, वहाँ पर सर्च की ऑप्शन आती है, उसमें Locator डालो, L O C A T O R, तो आप डालोगे आगे आपको सब दिखेगा क्या आपने करना है, पढ़ोगे आपको पता लग जाएगा कि विद इन फोर्टी एट आवर्स में करना है ये। तो मैंने पहले बोल दिया था कि अड़तालीस घंटे पहले करना है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे, क्योंकि मुझे एग्जैक्ट वहाँ लाइन समझ नहीं आई थी जो मैंने आपको बताई थी। तो ये विद इन फोर्टी एट आवर्स है, अगर आप बोलोगे तो इस पर मैं एक वीडियो भी बना दूंगा।
तो ये मैंने आपको बता दिया Locator form ज़रूरी है। इसमें आपने सारी डिटेल्स डालनी है, अपना डेट ऑफ़ अराइवल और गाइज़ इसमें एक और चीज़ होती है Locator form में कि आपने जो अपना एड्रेस डालना है कि आप कहाँ पर Quarantine करोगे। Quarantine के सभी मुझे पूछते हैं कि हम होटल में ही रहना पड़ेगा, हमें कहाँ रहना पड़ेगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देखो यूके में आपका कोई रिलेटिव है या आपका कोई फ्रेंड है, आप कहीं भी स्टे कर सकते हो फोर्टीन डेज़ कोई कंडीशन नहीं है कि होटल में ही रहना पड़ेगा। मुझे इंस्टा पे भी मैसेज आया था एक स्टूडेंट का, वो भी पूछ रहा था। मेरा खुद का एक फ्रेंड है, वो भी पूछ रहा था कि क्या सीन है Quarantine का, कि होटल में रहना पड़ता है। देखो, आपको ना कोई ना कोई एड्रेस तो चाहिए। अगर आप Locator form फिल करते हो ना तो आगे आपने सिस्टम में डालना होता है कि आप कहाँ पर स्टे कर रहे हो। तो ये गाइज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप अपना प्रॉपर एड्रेस डालो जहाँ पर आपने स्टे करना है, चाहे वो किसी भी रिलेटिव का हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी आपकी लंदन में है, चाहे आप रहो बर्मिंघम में, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप कहीं भी स्टे कर सकते हो। तो ये Locator form बहुत ज़रूरी है तो ये आपने फिल करना है। Quarantine का मैंने आपको बता दिया फोर्टीन डेज़ है तो फोर्टीन डेज़ का Quarantine तो सभी को करना पड़ता है, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब मुद्दे की बात पे आते हैं कि immigration मेरी कैसी रही, उन्होंने कौन से क्वेश्चन पूछे। तो सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं जो स्टूडेंट ग्रुप होता है। मैं अपना पर्सनल आपको बताऊंगा कि मेरे से भी उन्होंने क्या क्वेश्चन पूछे, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो सबसे पहले जो बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं स्टूडेंट को, मैं उससे स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि मुझे आपको पता है फ़्लाइट में जब मैं था तो मुझे स्टूडेंट भी मिला है वहाँ पर, तो मुझे अपने सब्सक्राइबर अपने चाहने वाले मिले हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने उनके साथ फ़ोटो भी क्लिक की थी, तो मैं डालूँगा सोशल मीडिया पे। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन वो पूछते हैं स्टूडेंट को देखकर, वो पूछते हैं कि आप कौन सा कोर्स कर रहे हो, तो कौन सा कोर्स आपने करने वहाँ पर आपने कौन सा कोर्स करना है। तो आपको पता ही है गाइस, आपने कोई भी कोर्स करना है तो आप उनको सीधा बता दो, कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मल आप बता दो, अगर आप एमबीए कर रहे हो तो उनको बोलो MBA master in business administration. तो जैसे आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, नर्सिंग के लिए जा रहे हो, तो आप सीधा बोल दो। ये आपका पहला क्वेश्चन वो आपको कोर्स का पूछेंगे। और सेकंड क्वेश्चन पूछते हैं वो, आपकी कौन सी यूनिवर्सिटी है। तो ये तो सभी को पता ही होता है, आपने यूनिवर्सिटी सेलेक्ट की है तो आप उनको यूनिवर्सिटी का बताओ कि मेरी ये वाली यूनिवर्सिटी है, तो ये आपने बता दिया उनको, ठीक है, आपका दूसरा क्वेश्चन भी हो जाता है। फिर वो तीसरा क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि आपने इंडिया में क्या किया, आपने अपनी कंट्री में क्या किया। अगर देखो, देखो आपने स्टडी की है वहाँ पर तो आप बोल दो कि मैंने ये कोर्स किया वहाँ पर, ठीक है। तो ये आपने बता दिया। अगर आपने वर्क किया है तो आप गाइज अपना वर्क का बताओ कि मैंने ये जॉब की है वहाँ पर, तो मैं ये काम करता था, मैंने अकाउंटिंग की है, मैंने जो भी मार्केटिंग की जॉब की है या इंजीनियरिंग की जॉब की है, आप वो बता दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक और क्वेश्चन गाइज वो पूछते हैं यहाँ पर ही कि आप यहाँ पर कितना टाइम स्टे करोगे। तो जब तक आपकी स्टडी है आप तब तक स्टे करोगे, तो उनको पता ही होता है, तो वो पूछते हैं। तो until my course is finish, आप बताओ कि मेरा कोर्स जब तक ख़त्म नहीं होता मैं रहूँगा यहाँ पर। तो ये क्वेश्चन वो पूछते हैं स्टूडेंट से। और बाकी आपको accommodation का पूछते हैं कि आप किस सिटी में रहोगे, क्योंकि आजकल ना कोरोना वायरस का चल रहा है, तो immigration वाले हर एक को पूछ ही लेते हैं कि आप कहाँ पर रहोगे।
कौन सी सिटी में रहोगे? तो आपने वो सिटी बता देनी है, डरने की कोई बात नहीं है, ऐसा नहीं कि आपकी पूरी इंक्वायरी होगी पीछे से, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप उनको नॉर्मल फ्री माइंड होकर बात करो, कॉन्फिडेंस रखो, ऐसा कुछ भी नहीं। देखो, जब मैं पहली बार आया था तो मैं भी नर्वस था, क्योंकि सभी होते हैं जो फ़र्स्ट टाइम आते हैं। अब मैं दूसरी बार ट्रैवल करके आया हूँ ना, मैं अपना बताऊँगा मुझे उन्होंने कौन से क्वेश्चन पूछे। तो मैं भी इस बार मैं बिल्कुल भी नर्वस नहीं था, मुझे पूरा कॉन्फिडेंट था, मुझे पता था इन्होंने क्या क्वेश्चन पूछने हैं। तो जब आप पहली बार आते हो, मेरे साथ पहली बार जब मैं आया था तो मैं भी बहुत ज़्यादा नर्वस था, सभी स्टूडेंट होते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप मेरे पे ट्रस्ट करो, बिल्कुल नर्वस नहीं होना, पूरा कॉन्फिडेंट रखो, मैं भी आपके साथ हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन पूछते हैं, आप उनकी तैयारी करो घर पर, यही क्वेश्चन पूछते हैं। मैंने आपको बता दिया आप कहाँ पर रहोगे, कौन सा कोर्स है, कौन सी यूनिवर्सिटी है, तो ये सब क्वेश्चन पूछते हैं। अब दूसरी कैटेगरी में जो आते हैं, आज हम बात करते हैं जो वर्क वीज़ा पे आते हैं, तो मैंने उनको दूसरी कैटेगरी में डाला है। तो वर्क वीज़ा में भी आ रहे हैं, काफ़ी सारे एम्प्लॉयज़ आते हैं, स्पेशली नर्सें बहुत आती हैं, तो उनको वर्क वीज़ा बहुत ईजिली मिल जाता है इंडिया से। तो वो एक अलग अलग टॉपिक है, तो मैं उस पर भी एक वीडियो बनाना चाहता हूँ। तो मैं किसी नर्स को लेकर आऊँगा तो उसके साथ बात करेंगे, सारा प्रोसेस समझेंगे। मुझे वो फ़्लाइट में मिले भी थे, तो मैंने देखा है काफ़ी सारे स्टूडेंट आते हैं जो डायरेक्ट वहाँ पर नर्सेज, हम उनको स्टूडेंट नहीं कह सकते, वो सीधा वहाँ पर नर्सिंग की जॉब कर रहे हैं और वहाँ से वर्क वीज़ा अप्लाई करते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने देखा कि यहाँ पर नर्सों की बहुत ज़्यादा डिमांड है, वो मैं आपको पहले भी बताता ही रहता हूँ। तो जो वहाँ पर नर्सिंग की जॉब कर रहे हैं उनके पास सीधा एक्सपीरियंस है, वो सीधा वर्क वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। उनको आई देना पड़ता है, जो आई हम कहते हैं उनके बैंड चाहिए ज़्यादा चाहिए होते हैं, सेवन सेवन सेवन, उनमें हर एक मॉड्यूल में सेवन चाहिए होता है। Overall I think seven point five, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता। तो नर्सिंग का आपको पता ही है बहुत ज़्यादा स्कोप है यहाँ पर। तो जो नर्सेज हैं वो सीधा वर्क परमिट पे आती हैं, तो उनको भी इमिग्रेशन इंटरव्यू उनकी भी हुई थी, वो मेरे साथ ही थे जब हो रही थी। तो उनको भी नॉर्मल उन्होंने क्वेश्चन पूछे कि आप यहाँ पर क्या करने आए हो, तो सीधा बोल दिया वर्क करने, वर्किंग के लिए आए हैं। जस्ट ये क्वेश्चन पूछते हैं जो उन, उन्होंने काम करना है। और वो पूछते कि आप वहाँ पर क्या करते थे इंडिया में, तो आपने बताया मैं नर्सिंग की जॉब करती थी। तो ये वर्क वीज़ा वालों को सिंपल क्वेश्चन होते हैं, दो ये पूछते हैं। बाकी मैंने आपको बता दिया, इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होगी नर्सिंग की। और इसके बाद गाइज मैं आपको अपना भी बताता हूँ कि आपके भाई से उन्होंने क्या क्वेश्चन पूछे। मैं तो एक्साइटेड था, बिल्कुल नर्वस नहीं था, मेरा पूरा कॉन्फिडेंस था। तो मैंने जो भी उन्होंने क्वेश्चन पूछे, सबसे पहले उन्होंने पूछा कि आप क्या कोर्स कर रहे हो, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो वो चाहे मैं सेकंड टाइम जाऊँ, चाहे मैं थर्ड टाइम जाऊँ, चाहे मैं फोर्थ टाइम जाऊँ, अगर मैं स्टडी कर रहा हूँ तो वो यही क्वेश्चन पूछेंगे। तो उन्होंने पूछा आप क्या कर रहे हो, मैंने ऑलरेडी आपको पता ही एमबीए कर रहा हूँ, तो मैंने उनको बता दिया एमबीए कर रहा हूँ। तो पूछ रहे कहाँ कर रहे हो, तो मैंने उनको यूनिवर्सिटी का नेम बता दिया कि यूनिवर्सिटी ऑफ वूस्टर है। तो ये मेरा दूसरा क्वेश्चन था।
ठीक है, ये इसके बाद उन्होंने एक और तीसरा क्वेश्चन पूछा कि आप कहाँ पर स्टे करोगे। तो गाइज़ मैंने उनको Locator form दिखा दिया, ठीक है। तो Locator form में वो एड्रेस डाला होता है कि वूस्टर में। तो मैंने अपना एड्रेस दिखा दिया, जस्ट वो फ़ोन में ही आपने Locator form फिल करना है, आपने कोई हाथ में कोई पेपर नहीं लेना, कोई ज़रूरत नहीं है। आप फ़ोन में आपके पीडीएफ फ़ाइल पड़ी है तो आप वो दिखा दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसमें मैंने दिखा दिया, वो कहता all right mate you can go. तो ऑल राइट ऐसे उसने बोला इंग्लिश में, मैंने भी बोल दिया उसको thank you have a nice day. तो ठीक है, बस इतना सा हुआ, क्योंकि उनके पास सब डिटेल होती है, वो जैसे अपने सिस्टम में डालते हैं तो सब निकल जाता है। तो ये जस्ट सिर्फ मुझे उसने एक एक मिनट लगाया होगा, तो इतना ही होता है। आपका बीआरपी देखते हैं, तो बीआरपी सॉरी बीआरपी तो आपका नहीं देखेंगे, बीआरपी तो मेरा देखा था ना, क्योंकि मेरे पास तो ऑलरेडी था। तो आपका तो पासपोर्ट देखते हैं, तो आपका जो वीज़ा वगैरह होता है वो देखते हैं। तो बाकी वो जैसे सिस्टम में डालते हैं उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन होती है। तो ठीक है गाइज़, ये मैंने आपको बताना था कि कोई नर्वस होने की बात नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन पूछते हैं। और मैं होप करूँगा वीडियो सबको अच्छी लगी होगी, और भी आगे काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आएंगी। तो अभी अपन का भी चल रहा है Quarantine, बस ख़त्म हो जाएगा। तो फिर आपको, अभी तो मैं घर में ही शूट करूँगा, आपको पता ही है ये घर का सीन है। मैं नीचे रूम में तो मैं करता नहीं, आपको पता ही है, तो फिर मैं इधर ही आ गया था नीचे। तो ठीक है, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ध्यान रखें, टेक केयर, बाय बाय।